अस्सलाम वालेकुम, I am Atif Javed and welcome to my channel Passport To World. क्या आप Islamabad embassy में study visa की appointment बुक करना चाहते हैं बट आपको प्रोसेस थोड़ा सा चैलेंजिंग लग रहा है? तो डोंट वरी, इस video में मैं आपको गाइड करूंगा कि कैसे आप आसानी से अपनी appointment बुक कर सकते हैं। सो बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले आपने Islamabad embassy की appointment वाली ऑफिशियल website पे जाना है। यहाँ से आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है। यहाँ आपको अपॉइंटमेंट्स के लिए अलग अलग कैटेगरीज मिलेंगी। study visa के लिए आपके पास दो कैटेगरीज हैं। पहली category normal study visa के लिए है और दूसरी category वो लोग हैं जिनका सी जी पी थ्री पॉइंट सेवन से अबव है और वो मास्टर्स प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर रहे हैं। हम इस केस में स्टडी नॉर्मल study visa के लिए अप्लाई करते हैं, तो यहाँ से आपने कंटिन्यू पे क्लिक करना है। अब आपको appointment बुक करने की इंस्ट्रक्शंस मिलेंगी, जैसा कि मल्टीपल अपॉइंटमेंट्स पॉसिबल नहीं है और रॉन्ग डेटा, जैसा कि गलत पासपोर्ट नंबर वाली appointment डिलीट कर दी जाएंगी। तो आप ये इंस्ट्रक्शंस गौर से पढ़ लें और आपने यहाँ से न्यू appointment वाले टैब पे क्लिक करना है। अब आप इस पेज पर पहुँच जाएंगे। यहाँ आपने अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन देनी है, जैसा कि last name, first name, email, passport number, citizenship, telephone number. Specification of study purpose में आपके पास यहाँ डिफरेंट कैटेगरीज हैं। पहली category, अगर आप स्कॉलरशिप होल्डर हैं तो आप ये पहली category का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। अगर आप पीएचडी स्टूडेंट हैं तो आप ये सेकंड category अप्लाई करेंगे। और इस टाइम पे embassy ने विंटर्स की अपॉइंटमेंट्स ओपन की हुई हैं, विंटर 2023 की। तो मास्टर्स, अगर आपके पास मास्टर का एडमिशन लेटर है तो आप ये वाली category चूज़ करेंगे। अगर आपके पास बैचलर का एडमिशन लेटर है तो आप ये category चूज़ करेंगे। लेकिन अगर आपका मकसद किसी भी लैंग्वेज को लर्न करना है, अगर वो स्टडी पर्पस के लिए है तो ये category सेलेक्ट करेंगे। अगर वो नॉर्मल लैंग्वेज पर्पस है, किसी और लैंग्वेज कोर्स है फॉर किसी और पर्पस के लिए, तो आप ये category सेलेक्ट करेंगे। एट द एंड आपने कैप्चा फिल करना है और आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा जो आपको ईमेल के थ्रू भी सेंड कर दिया जाएगा।
And there you have it. You successfully booked your study visa appointment at Islamabad Embassy. If you want to learn more about study visa process, make sure to subscribe my channel.